Hello students and welcome to Ramroop Sharma YouTube channel यार। और इस वीडियो में आप लोग जितने भी जेई एस्पायरेंट्स हैं उनसे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं, that is तुक्का ट्रिक। यानी कि <laughs> सिंपल सी बात है यार, बहुत सारे बच्चे ये पूछते हैं कि तुक्के मारना सही रहेगा नहीं रहेगा, कितना बेनिफिशियल रहेगा वो हमारे लिए। तो यार सबसे बेसिक सी बात है, अगर तुम उस क्वेश्चन में है ना कम से कम एक से दो ऑप्शन एलिमिनेट कर पा रहे हो तभी आप उस क्वेश्चन में इतना रिस्क लीजिए। अगर आपको वो क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आता है छोड़ दो भाई, इतना रिस्क अपने को नहीं लेना है अभी। तो आप लोग समझिए, चार ऑप्शन है, ए बी सी डी। चार ऑप्शन में से मान लीजिए मैंने किसी तरीके से ए और सी अपनी थोड़ी बहुत टूटी फूटी नॉलेज से बाहर निकाल दिए। अब मेरे पास ऑप्शन बच गए बी और डी। ध्यान दीजिएगा, चार ऑप्शन थे, मैंने ए एलिमिनेट कर दिया, मैंने सी एलिमिनेट कर दिया, अब मेरे पास बी और डी यानी कि दो ऑप्शन रह गए। अब इन दो ऑप्शन में मैं तुक्का लगा सकता हूं, सीधी सी बात है। और देखिए तुक्का जो होता है ना, जनरली जो पहला आंसर आपके दिमाग में हिट करता है वही करेक्ट आंसर होता है। तुक्का मारते समय कभी भी आप डबल ट्रिपल तीन बार दिमाग मत लगाइए, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। आपके पास दो ऑप्शन बच रहे हैं, अगर आप उस पे एक पे पहले ही फाइनलाइज हो जाते हैं यही आंसर होगा तो वही होगा, अगर आपके पढ़ के गए हो, क्योंकि हमारी जो पढ़ाई होती है ना वो तुरंत हिट मार देती है कि यही आंसर है। अगर आप उसमें ज्यादा दिमाग लगाओगे तो और कुछ नहीं है, एंड में आप कंफ्यूजन में आ जाओगे और गलत आंसर मार्क कर दोगे। हमारी बॉडी की ये इंटेंशन होती है कि जो हम गलत सोच रहे होते हैं ना वही एंड में लगा देते हैं। तो आप ट्राई करो जो आपने स्टार्टिंग में आंसर पिक कर लिया है उसे ही आप मार्क करके आओ, ये रहेगा बेस्ट। ध्यान दीजिएगा, अगर आप चार में से एक या दो ऑप्शन एलिमिनेट कर पा रहे हैं तभी तुक्के के लिए जाइएगा, और बचे हुए ऑप्शन में जो पहला आंसर आपको हिट कर रहा है आपकी प्रीवियस नॉलेज से, दिमाग भी तो होता है यार, उसने भी तो कुछ पढ़ रखा है, उसकी भी कुछ वैल्यू है ना, तो वो ऑप्शन आप मार्क कर दीजिए, उससे आपका बेस्ट ऑफ बेस्ट आंसर आ जाएगा। तो ये आप ट्रिक फॉलो कर सकते हैं अगर आपको ये मतलब तुक्केबाजी करनी है तो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Till then take care, bye bye.